नमस्कार साथियों, मैं सूरज छेत्री आप लोग सभी को Farming India यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूँ। साथियों, ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा मुर्गियों में होने वाले एक भयंकर बीमार CRD के बारे में। CRD का संपूर्ण नाम है क्रॉनिक रेस्पिरेटरी डिजीज़। ये CRD बीमार का जो कारण है वो एक प्रकार का कीटाणु है जिसे माइक्रोप्लाज्मा गैलिसेप्टिकम और साइनोबियाई कहा जाता है। ये बीमार अगर मुर्गियों को लग जाता है तो मुर्गियों का वजन कम होने लगता है और अगर मुर्गियां अंडे दे रही है तो मुर्गियों के 30% अंडे कम हो जाते हैं, यानी कि मुर्गियां अंडे देना कम कर देती है। और अगर ये बीमार मुर्गियों को ज़्यादा हो जाता है तब मुर्गियां मर भी जाते हैं। अब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ये CRD बीमार जो मुर्गियों को आक्रमण करता है इसका कारण क्या है, मतलब किन किन कारणों के वजह से मुर्गियों को CRD बीमार आक्रमण करता है, इसका सिम्टम्स यानी कि इसका लक्षण क्या क्या है, आप लोगों को कैसे पता चलेगा कि मुर्गियों को CRD बीमार ने आक्रमण किया है, और अगर मुर्गियों को CRD बीमार आक्रमण करता है तो इसका इलाज किस तरीके से किया जाता है उसके बारे में भी मैं अभी आप लोगों को इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ। तो प्लीज़ आप लोग ये वीडियो पूरे लास्ट तक ध्यान से देखना, वीडियो को स्किप मत करना। ये CRD बीमार जो मुर्गियों को आक्रमण करता है उसका पहला कारण है ऋतु परिवर्तन। जब गर्मी से ठंडा और ठंडा से गर्मी होता है तो उसकी वजह से भी ये CRD बीमार मुर्गियों को आक्रमण करता है। ये CRD बीमार जो मुर्गियों को आक्रमण करता है उसका दूसरा कारण है विटामिन ए की कमी होना। अगर मुर्गियों में विटामिन ए की कमी हो जाती है तो उसके वजह से भी मुर्गियों को CRD बीमार आक्रमण करता है। मुर्गियों को जो CRD बीमार आक्रमण करता है उसका तीसरा कारण है मुर्गी घर का जो बिछावन है उसमें अगर नमी ज़्यादा हो जाता है, मुर्गी घर अगर गंदा होता है, मुर्गी घर के अंदर अगर एमोनिया गैस का उत्पन्न होता है, मुर्गी घर का जो बिछावन है उसमें अगर नमी ज़्यादा हो जाता है तो उसके वजह से भी मुर्गियों में ये CRD बीमार दिखाई देता है। मुर्गियों को जो CRD बीमार आक्रमण करता है उसका चार नंबर कारण ये है कि अगर आप लोग कम जगह में ज़्यादा चूज़ों को ब्रूडिंग करते हैं तो मुर्गियों को जो CRD बीमार आक्रमण करता है उसका पाँच नंबर कारण ये है कि अगर आप लोग कमज़ोर मुर्गियों को वैक्सीन करते हैं तो, या अगर आप लोग बीमार मुर्गियों को स्वस्थ मुर्गियों को साथ रखते हैं तो। मुर्गियों को जो CRD बीमार आक्रमण करता है उसका छः नंबर कारण ये है कि अगर मुर्गियों को स्वच्छ वायु नहीं मिलता है तो, और मुर्गियों को जो CRD बीमार आक्रमण करता है उसका सात नंबर कारण ये है कि अगर मुर्गियाँ बारिश में भीगते हैं तो। अब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर मुर्गियों को CRD बीमार आक्रमण करता है तो इसके बारे में आप लोगों को कैसे पता चलेगा, यानी कि CRD बीमार का लक्षण क्या-क्या है उसके बारे में। अगर मुर्गियों को CRD बीमार आक्रमण करता है तो मुर्गियों को सांस लेने में दिक्कत होता है, जिसके वजह से मुर्गियां घर घर के आवाज़ करते हैं, मुर्गियां मुंह खोलकर सांस अंदर बाहर करते हैं, मुर्गियां दाना पानी खाना कम कर देते हैं, मुर्गियां कमज़ोर हो जाते हैं, मुर्गियां छींकते हैं। रात के समय में जिन मुर्गियों को CRD हुआ है वो मुर्गियां ज़्यादा छींकते हैं, मुर्गियों के नाक से स्राव बहने लगता है, मुर्गियों के आंख से पानी बहने लगता है। मुर्गियां अगर अंडे दे रही है तो मुर्गियों के अंडे उत्पादन कम हो जाते हैं, मुर्गियां सुस्त हो जाते हैं, और इस तरीके के लक्षण अगर आप लोगों को दिखाई देता है तो आप लोगों को पता चल जाना चाहिए कि मुर्गियों को सीआरडी बीमार ने आक्रमण किया है। अब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर मुर्गियों को सीआरडी बीमार आक्रमण करता है तो इसका इलाज किस तरीके से करना है उसके बारे में। वीडियो के लास्ट में मैं आप लोगों को देसी इलाज के बारे में ही बताने वाला हूं, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को स्किप मत करना, पूरे लास्ट तक ध्यान से देखना। साथियों, मुर्गियों को अगर सीआरडी बीमार आक्रमण करता है और इसके बारे में जब आप लोगों को पता चल जाता है तो तुरंत बीमार मुर्गियों को स्वस्थ मुर्गियों से अलग कर देना है और अलग रख के बीमार मुर्गियों का इलाज करना है। उन्हें इलाज किस तरीके से करना है अब मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। साथियों, मुर्गियों को इलाज करने के लिए आप लोग उन्हें एंटीबायोटिक भी दे सकते हैं। मुर्गियों को आप लोग टेट्रासाइक्लिन एंटीबायोटिक भी दे सकते हैं, नहीं तो रेस्ट्रिकल एंटीबायोटिक भी दे सकते हैं। इनमें से जो भी एंटीबायोटिक मुर्गियों को आप लोग देंगे, एंटीबायोटिक के साथ बी कॉम्प्लेक्स विटामिन मिक्स करके ही मुर्गियों को देना है। अगर आप लोग रेस्ट्रिकल एंटीबायोटिक मुर्गियों को देते हैं तो रेस्ट्रिकल एंटीबायोटिक के साथ बी कॉम्प्लेक्स विटामिन एक साथ मिक्स करना है पानी में और उसके बाद मुर्गियों को लगातार चार दिन तक दिन में एक बार पीने के लिए देना है। ये एंटीबायोटिक देने के बाद भी अगर मुर्गियाँ स्वस्थ नहीं होते हैं तो आप लोगों को करना क्या है, एक दवा खरीदना है। उस दवा का नाम है रेस्पोनिक प्लस और ये दवा खरीद के लाने के बाद ये दवा मुर्गियों को पीने के लिए भी देना है और मुर्गियों के उपस्थिति में मुर्गी घर में इसे स्प्रे भी करना है। अगर गर्मियों के दिनों में मुर्गियों को सीआरडी बीमार आक्रमण करता है तो सुबह के समय में मुर्गियों के ऊपर इसका छिड़काव कर सकते हैं। एक लीटर पानी के हिसाब से आप लोगों को चार एम एल रेस्पोनिक प्लस मेडिसिन लेना है और उसे अच्छे से मिक्स करके मुर्गियों की उपस्थिति में मुर्गी घर में अच्छे से छिड़काव करना है, मुर्गियों के ऊपर भी छिड़काव करना है। साथियों, अगर आप लोगों के पास मुर्गियों का संख्या ज़्यादा है तो आप लोगों को पानी भी ज़्यादा लेना है और ये मेडिसिन भी ज़्यादा लेना है, पर हिसाब आप लोगों को ध्यान यही देना है, एक लीटर पानी के हिसाब से चार एम एल रेस्पोनिक प्लस। सुबह के समय में जब आप लोग इस मेडिसिन का छिड़काव करेंगे तो शाम के समय मुर्गियों को ये मेडिसिन पीने के लिए देना है और ये मेडिसिन जब आप लोग मुर्गियों को पीने के लिए देंगे तो एक लीटर पानी के हिसाब से आप लोगों को एक एम एल रेस्पोनिक प्लस मेडिसिन लेना है और उसे अच्छे से मिक्स करके मुर्गियों को पीने के लिए देना है। अगर आप लोगों के पास मुर्गियों का संख्या ज़्यादा है तो आप लोगों को पानी भी ज़्यादा लेना है और मेडिसिन भी ज़्यादा लेना है और हिसाब आप लोगों को ध्यान यही देना है, एक लीटर पानी के हिसाब से एक एम एल रेस्पोनिक प्लस मेडिसिन ये पीने के लिए देना है। साथियों, इसे आप लोगों को लगातार तीन से चार दिन तक दिन में एक बार मुर्गियों को देना है। मतलब तीन से चार दिन तक मुर्गियों के ऊपर स्प्रे भी करना है और तीन से चार दिन तक मुर्गियों को पीने के लिए भी देना है। और अगर आप लोग ठंड के समय में मुर्गियों को इसे देना चाहते हैं और ठंड के समय में अगर मुर्गियों को सीआरडी बीमार आक्रमण करता है तो सुबह के समय में मुर्गियों के ऊपर इसे स्प्रे नहीं करना है।
जब धूप निकलता है तभी मुर्गियों के ऊपर स्प्रे करना है और शाम के समय में हल्का गुनगुना गर्म पानी में रेस्पोनिक प्लस मेडिसिन मिक्स करके मुर्गियों को पीने के लिए दे सकते हैं। अब मैं आप लोगों को बताऊंगा देसी इलाज के बारे में। मतलब अगर मुर्गियों को CRD बीमार आक्रमण करता है तो देसी तरीके से किस तरीके से मुर्गियों के CRD बीमार ठीक किया जाता है उसके बारे में। साथियों, अगर आप लोग देसी तरीके से मुर्गियों के CRD बीमार ठीक करना चाहते हैं, यानी कि देसी दवाओं का इस्तेमाल करके अगर आप लोग मुर्गियों का CRD बीमार ठीक करना चाहते हैं तो उसके लिए आप लोगों को 100 ग्राम अदरक लेना होगा, 100 ग्राम लहसुन लेना होगा, 50 ग्राम गुड़ लेना होगा, 10 पीस लौंग लेना होगा और एक चम्मच हल्दी लेना होगा। और उसके बाद इन सभी चीज़ों को एक मिक्सर मशीन में अच्छे से कूटना है और उसके बाद आप लोगों को एक लीटर पानी लेना है और एक लीटर पानी में इन सभी चीज़ों को मिक्स कर देना है और उसे उबालना है। पानी तब तक उबालना है जब तक एक लीटर पानी 700 ml या 800 ml ना हो जाए। जब पानी 700 ml या 800 ml हो जाता है तब उसके बाद ये पानी ठंडा होने के लिए रख देना है और जब पानी ठंडा हो जाएगा तब उसके बाद आप लोगों को करना क्या है, ये जो काढ़ा आप लोग बनाएंगे इसे एक लीटर पानी के हिसाब से एक कप मिक्स कर देना है और उसे मुर्गियों को पीने के लिए देना है लगातार चार से पाँच दिन तक दिन में एक बार। साथियों, एक लीटर पानी के हिसाब से एक कप ये काढ़ा मिक्स करके मुर्गियों को पिलाना है और अगर आप लोग इस तरीके से मुर्गियों को ये दवा पिलाते हैं तो मुर्गियां स्वस्थ हो जाएंगे। साथियों, एक बहुत ही ज़रूरी बात मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं, अगर आप लोग Murgi palan करते हैं तो सिर्फ मेडिसिन के भरोसे यानी कि दवाइयों के भरोसे आप लोगों को Murgi palan नहीं करना चाहिए। Murgi palan आप लोगों को इस तरीके से करना चाहिए, मुर्गियों को इस तरीके से देखभाल करना चाहिए ताकि कोई भी बीमार आसानी से मुर्गियों को अटैक ना करे। अगर आप लोग मुर्गियों को अच्छे से देखभाल करते हैं और उसके साथ साथ बायोसिक्योरिटी का जो भी नियम है उसका अगर आप लोग सही से पालन करते हैं तो मुर्गियां हमेशा स्वस्थ रहेंगे। तो साथियों, यही थे कुछ जानकारी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया और वीडियो से कुछ सीखने को मिला तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और दोस्तों के साथ और अपने परिवार के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर करना। तो साथियों, आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ।